हमारा देश भारत युवाओं का देश है। हमारी सरकारें और हुक्मरान इस बात पर नाज भी करते हैं कि हमारा देश युवाओं का देश है, लेकिन आज यह कहते हुए दुख हो रहा है कि यही सरकारें और हुक्मरान इन्हीं युवाओं का हर एक दिन जनाजा निकाल रहे हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका आज़ादी की तारीख में। आज सबसे पहले एक वीडियो देखिए।
हम भी लोकतंत्र में हमारी बात रखना चाहते हैं, न लाठी के बल पर न गोली के दम पर, किसी से डरने वाले नहीं है। हम सम्मान पुलिस प्रशासन का करते हैं क्योंकि उनको अपनी जिम्मेदारी निभानी पड़ती है, लेकिन इन नेताओं की जो गलत नीतियों का हम विरोध करते हैं। साथियों, तमाम लोग आप पहुंचे हैं।
यह वीडियो राजस्थान की राजधानी जयपुर का है, जहां स्टूडेंट्स सरकार से आग्रह कर रहे हैं कि उनकी परीक्षाएं करवा दो, सही तरीके से नतीजे दे दो ताकि कोई भर्ती रद्द नहीं करनी पड़े। जहां सरकार और हुक्मरान राज्यसभा चुनाव जीतने के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर होटलों में बाड़ेबंदी करने में व्यस्त थी, तो वहीं ये युवा पंद्रह से बीस हजार रुपए की नौकरी के लिए सड़कों पर भूख से मर रहे हैं और बस इतना चाह रहे हैं कि सरकार परीक्षा कराएं, उसका परिणाम निकालें, ना कि किसी प्रकार का भ्रष्टाचार करें। अब देखते हैं कि सरकार और हुक्मरान किस तरह से युवाओं का जनाजा निकाल रहे हैं। आप कुछ सोचो, उससे पहले जनाजों की तारीख देखिए। कुछ समय पहले जे ई एन भर्ती, लाइब्रेरियन भर्ती और चिकित्सा अधिकारी परीक्षा भी सरकार द्वारा रद्द कर दी जा चुकी थी। सत्रह मई को कांस्टेबल भर्ती रद्द कर दी गई, तो वहीं पहले सात फरवरी को रीट का पेपर रद्द हो चुका है। रुकिए, यही नहीं, आर एस जैसी साख रखने वाली परीक्षा जो हर साल होती है, वह भी पिछले दस साल में सिर्फ चार बार सफल तरीके से हुई है। बाकी छह बार या तो हुई नहीं या फिर भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई। इन दस साल में भाजपा की वसुंधरा सरकार भी रही, तो वहीं कांग्रेस की गहलोत सरकार भी। तो क्या अब यह कहना गलत होगा कि किस सरकार ने कसर नहीं छोड़ी इन युवाओं का जनाजा निकालने में? अब क्या कहा जाए, जब सरकार और हुक्मरानों के लिए चुनाव जीतना ही सब कुछ हो तो इन युवाओं की फिक्र इन्हें कैसे हो सकती है? अब अंत में एक सवाल राजस्थान सरकार के विधायकों से, जिनमें पुरुष भी है और महिलाएं भी, क्या आप ऐसे माँ बाप बनना चाहते हैं जो अपने ही बच्चों के पेट पर लात मारकर अपना खुद का पेट भरना चाहते हैं? शुक्रिया, दुआएं इन बच्चों के लिए।